2024 के लोकसभा चुनाव तो नजदीक ही हैं, लेकिन उससे पहले आज हम जानेंगे कि भारत में आज़ादी के बाद पहली बार लोकसभा चुनाव कैसे हुए थे और इसमें कितना समय लगा था। तो इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। भारत का पहला आम चुनाव 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को शुरू हुआ था और आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि इसमें लगभग पाँच महीने का समय लगा था, यानी कि आम चुनाव पाँच महीने तक चला था। भारत का पहला आम चुनाव 12 फरवरी उन्नीस सौ बावन को पूरा हुआ। भारत में चुनाव इसलिए भी खास था क्योंकि पश्चिमी देशों में जहां कुछ विशेष लोगों के पास ही वोटिंग का अधिकार था, वहां नया-नया आजाद हुआ भारत 21 साल से ऊपर के अपने हर नागरिक को वोट डालने का अधिकार दे रहा था। बाद में पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने वोटिंग की उम्र को 21 से घटाकर 18 साल कर दिया था। अब जानते हैं पहले आम चुनाव की कहानी। भारत को लोकतंत्र बनाने की कवायद तो आजादी से पहले ही शुरू हो गई थी, लेकिन इतने बड़े देश में वोटिंग का सिस्टम कैसा हो, उसके लिए जरूरतें क्या होंगी, कितना वक्त लगेगा, ये सब तय करना जरूरी था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आजाद हुआ। दो साल बाद यानी उन्नीस सौ उनचास में चुनाव आयोग बना और मार्च उन्नीस सौ पचास में सुकुमार सेन को भारत का पहला चुनाव आयुक्त बनाया गया। सुकुमार की नियुक्ति के एक महीने बाद ही जनप्रतिनिधि कानून पास कर दिया गया था। जनप्रतिनिधि कानून में चुनाव लड़ने वाले नेताओं के लिए नियम, कानून और उनके अधिकार तय किए गए। तब भारत के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। वो चाहते थे कि साल उन्नीस सौ इक्यावन के खत्म होने से पहले आम चुनाव खत्म हो जाए, लेकिन सुकुमार सेन को मालूम था कि इतने बड़े काम को पंडित नेहरू के डेडलाइन में पूरा कर पाना नामुमकिन है। अब जानते हैं कि चुनौतियां क्या-क्या थी। आजादी के बाद जनता लोकतंत्र के लिए उत्साहित तो थी, लेकिन 17 करोड़ 60 लाख लोगों को वोटिंग के कंसेप्ट के बारे में समझाना एक बड़ा टास्क था। एक बड़ी समस्या भौगोलिक भी थी। चुनाव क्षेत्र का फैलाव 10 लाख वर्ग मील का था। टापू से लेकर पहाड़ और नदी तक सब कुछ इस चुनाव में कवर करना था। ऐसे कर्मचारियों की भर्ती करना भी एक बड़ा काम था जो निष्पक्ष रहते हुए चुनाव की प्रक्रिया को पूरी करवा सके। और दूसरी बड़ी समस्या थी सामाजिक। कई महिलाएं अपना नाम बताने में भी हिचक रही थीं। वो खुद का परिचय अपने बच्चों की मां के तौर पर या अपने पति के नाम पर दे रही थीं। बाद में सुकुमार सेन ने चुनाव काम में जुटे कर्मचारियों को निर्देश दिया कि लोगों के साथ सख्ती बरतें। इस प्रक्रिया में 28 लाख महिलाओं के नाम सूची से हटा दिए गए। इस पर खासा हंगामा मचा, लेकिन बाद में चुनावों में फिर इस तरह की दिक्कतें नहीं आई। वोटिंग देने के योग्य आबादी में पिचासी प्रतिशत लोग ऐसे थे जो पढ़ लिख नहीं सकते थे। इन लोगों का रजिस्ट्रेशन करवाना भी एक बहुत बड़ी चुनौती थी। इस समस्या से निपटने के लिए चुनाव आयोग ने हर पार्टी को एक अलग चुनाव चिन्ह दिया। ये चिन्ह जनता की रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ा हुआ था, जैसे बैलों की जोड़ी, दीपक, मिट्टी का लैंप इत्यादि। इन चुनाव चिन्हों को समझ पाना जनता के लिए आसान था। हर उम्मीदवार के लिए अलग मतपेटी बनाई गई और उनमें उनके चुनाव चिन्ह छपवाए गए। वोटर अपने पसंद के उम्मीदवार के निशान वाली मतपेटी में अपना मतपत्र डाल सकता था। अब कुछ आंकड़े समझने की कोशिश करते हैं। पैंतालीस सौ सीटों पर आम चुनाव हुए थे। कागज के तीन लाख अस्सी हजार रिम्स को मतपत्रों के लिए इस्तेमाल किया गया था।
उंगली पर लगाई जाने वाली नीली स्याही के लिए तीन लाख उनासी हजार दो सौ सोलह छोटी बोतलों का इंतजाम किया गया था। दो लाख चौबीस हजार मतदान केंद्र बनाए गए थे। छप्पन हजार पीठासीन अधिकारी थे। पीठासीन अधिकारियों की मदद के लिए दो लाख अस्सी हजार सहायक लगाए गए थे। इसके अलावा मतदाता सूची को हर इलाके के हिसाब से टाइप करने, उसे वेरीफाई करने के लिए साढ़े सोलह हजार क्लर्कों की भर्ती छह महीने के लिए की गई थी। पहला वोट पड़ने में एक साल पहले से ही चुनाव आयोग ने जागरूकता के लिए तीन हजार सिनेमाघरों में मतदान प्रक्रिया की डॉक्यूमेंट्री दिखाने का काम शुरू कर दिया था। इसके जरिए लोगों को चुनाव के लक्ष्य, मतदाता के अधिकार, मतदाता सूची और इससे जुड़ी दूसरी प्रक्रियाओं के बारे में आसान भाषा में बताने की कोशिश की गई थी। तो ये थी देश के पहले चुनाव की कहानी। बाकी ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए PunjabKesari.com और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।